Hello everyone, welcome to KnowleGeo. अभी हाल ही में यूट्यूब का एक नया अपडेट आया है। उस अपडेट में यूट्यूब ने अपनी मोनेटाइजेशन पॉलिसी में बदलाव किया है। पहले जो मोनेटाइजेशन के लिए क्राइटेरिया हुआ करती थी, उस क्राइटेरिया में बदलाव कर दिया गया है। वॉच आवर को रिड्यूस कर दिया गया है और साथ ही सब्सक्राइबर काउंट को भी कम कर दिया गया है। तो जानते हैं कि क्या-क्या बदलाव किया गया है, पहले क्या क्राइटेरिया हुआ करते थे और अब क्या क्राइटेरिया कर दिया गया है। पहले की क्राइटेरिया ये थी कि चैनल को मोनेटाइज करने के लिए आपको 1000 सब्सक्राइबर की ज़रूरत थी, 4000 घंटे वॉच टाइम की ज़रूरत थी और यूट्यूब शॉर्ट्स पे 10 मिलियन व्यूज़ की ज़रूरत थी। लेकिन अब इन सबको रिड्यूस करते हुए सब्सक्राइबर काउंट को 500 कर दिया गया है। अगर आपके 500 सब्सक्राइबर हैं तो आप मोनेटाइजेशन के लिए एलिजिबल हैं। वॉच टाइम 4000 घंटे से घटाकर 3000 घंटे कर दिए गए हैं और शॉर्ट्स पे 10 मिलियन व्यूज़ से घटाकर 3 मिलियन कर दिया गया है। तो अभी मोनेटाइजेशन के लिए क्राइटेरिया ये हो गया है कि 365 दिनों में आपके 500 सब्सक्राइबर हो गए हों, 90 डेज़ में आपने 3 वीडियोस पोस्ट की हो और 3000 घंटे का वॉच टाइम पूरा हो गया हो या फिर शॉर्ट्स पे 3 मिलियन व्यूज़ पूरे हो गए हों।
चलिए सपोज़ करते हैं कि चैनल मोनेटाइजेशन के सारे क्राइटेरियाज़ को हम फुलफ़िल कर रहे हैं, तो उसके बाद हमें मिलेगा क्या? तो मोनेटाइजेशन के बाद हम तीन बटन्स को ऑन कर सकते हैं। पहला है सुपर thanks, दूसरा है ज्वाइन बटन और तीसरा है शॉपिफाई। सुपर thanks button का यूज़ करके कोई भी आपको पैसे भेज सकता है। ज्वाइन बटन का यूज़ करके कोई भी आपके चैनल का सब्सक्रिप्शन ले सकता है। चैनल ज्वाइन करने के लिए कुछ पेमेंट करना होता है। और तीसरा है शॉपिफाई। यहाँ आपको एक अकाउंट क्रिएट करके प्रोडक्ट्स को लिंक करना होता है। कोई अगर उन प्रोडक्ट्स को ख़रीदता है तो उससे कुछ पैसे मिलते हैं।
तो ये पूरा डिटेल था जो आपको एडवांटेज मिलता है चैनल मोनेटाइज होने के बाद। तो जानते हैं कि यूट्यूब पे मेन अर्निंग सोर्स क्या है।
चैनल मोनेटाइज होने के बाद आप अपना एडसेंस अकाउंट एक्टिव करते हैं। उसके बाद आपके वीडियोस पे जो एडवर्टीज़मेंट्स आते हैं उसी से आपकी मेन अर्निंग होती है। तो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अपनी अर्निंग को बढ़ाने के लिए आपको अपने वीडियोस का वॉच टाइम बढ़ाना होगा और उसके लिए आपको आपके कंटेंट पे फोकस करना पड़ेगा, जिससे आपकी कंटिन्यूस अर्निंग होती रहे।
तो ये थी पूरी जानकारी जो New update आया है यूट्यूब का। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।